अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम असद है और आज का ये वीडियो लेसन एक data structure जिसका नाम क्यू है उससे रिलेटेड है। और जो मैं लैंग्वेजेस के लिए यूज़ करने जा रहा हूँ वो C++ है। तो यहाँ पे देखें एक वर्ड लिखा हुआ है फीफो। फीफो का मतलब क्या होता है? फीफो का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। इसका मतलब ये है कि जो क्यू बनी हुई है, क्यू में जो बंदा सबसे पहले आएगा वो सबसे पहले अपना काम करेगा और क्यू से निकल जाएगा, और जो बाकी के लोग आएंगे वो उसके पीछे खड़े होते जाएंगे। तो इस एग्जाम्पल को बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए मैं आपको एक छोटी सी डायग्राम दिखा देता हूँ। आ, ये आप डायग्राम देख सकते हैं, राइट साइड पे एक बैंक है और ये लोगों की एक लंबी सी कतार है, एक लाइन लगी हुई है। और यहाँ पे लोग जैसे जैसे बिल पे करेंगे या जैसे जैसे पेमेंट्स करेंगे वो इस कतार से निकलते जाएंगे और जो नए लोग हैं वो इस कतार के पीछे आते जाएंगे। यानी फॉर एग्जांपल जो फ्रंट पे एक ही पर्सन खड़ा हुआ है, अगर ये बिल पे कर लेता है तो बिल पे करने के बाद ये इस कतार से निकल जाएगा और क्यू शॉर्ट हो जाएगी, ऑब्वियसली क्यू का साइज छोटा हो जाएगा, और जो नेक्स्ट पर्सन है वो फ्रंट पे आ जाएगा। और इसी तरह से अगर कोई पर्सन नेक्स्ट आ जाता है और ये क्यू पहले से अवेलेबल है तो बिल्कुल लास्ट में आ जाएगा। तो जो Queue data structure है वो एग्जैक्ट इसी तरह से काम करता है। और अभी जो ये पर्सन इस क्यू में आया था, इस ऑपरेशन का नाम होता है एन क्यू। अभी जो एक पर्सन इस कतार से निकला था, इस क्यू से निकला था, उस ऑपरेशन का नाम होता है डी क्यू। तो ये दो स्पेसिफिक ऑपरेशंस हैं जो कि हम लोग क्यूज पे परफॉर्म करते हैं। चलिए आप कोडिंग पार्ट की तरफ आते हैं। तो जो मैं आईडी यूज़ कर रहा हूँ वो कोड ब्लॉक्स है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ और इसको कहीं पे सेव कर लेता हूँ। ओके, प्रोजेक्ट का नाम मैं क्यू रख देता हूँ, नेक्स्ट एंड फिनिश। अच्छा, मुझे आपका आइडिया नहीं है आप लोग किस तरह से काम करते हैं, लेकिन जो मेरा काम करने का तरीका है थोड़ा सा डिफरेंट है। मैं एक्चुअली डिफरेंट फाइल्स बना के काम करता हूँ। तो अभी जो मेरे पास यहाँ पे फाइल आपको नज़र आ रही है वो main dot C P P file है। तो मुझे कुछ फाइल्स और चाहिए होंगी, आ, वो मैं फाइल्स यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। और जो सबसे पहली फाइल है उसका नाम है नॉड डॉट एच। ये एक हेडर फाइल है, आप इसकी एक्सटेंशन देख सकते हैं डॉट एच, ये एक हेडर फाइल है। उसके बाद मुझे एक और हेडर फाइल बनाना होगी और जो नेक्स्ट मेरी हेडर फाइल है उसका नाम मैं क्यू रख देता हूँ।
अब मेरे पास मेरी दो हेडर फाइल्स आ गई हैं, एक नॉड है और एक क्यू है। और जो क्यू वाली हेडर फाइल है इसको मैंने इम्प्लीमेंट भी करना है, इसके अंदर कुछ फंक्शंस होंगे जिनको मैंने इम्प्लीमेंट करना है। तो इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक मैं सी प्लस प्लस की सोर्स फाइल भी बना लेता हूँ, उसका नाम मैं सेम रख देता हूँ। तो हमेशा याद रखें जब आप इस तरह से काम कर रहे होते हैं तो जिस तरह मैंने ये हेडर फाइल बनाई तो हेडर फाइल में जो मैं क्लास बनाऊंगा क्लास का भी सेम नाम होगा क्यू, अदरवाइज ये काम नहीं करेगी। ये इंपॉर्टेंट बात है। आपके सामने मैं कोड स्टार्ट करता हूँ तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। ओके, तो सबसे पहले मैं चेक कर रहा हूँ कि क्लास डिफाइन थी या नहीं थी। इफ नॉट डिफाइन, और क्लास का नाम क्या होगा, नॉड अंडरस्कोर एच। अगर ये हेडर फाइल डिफाइन नहीं थी तो इसको डिफाइन कर दो। ये जो मैंने कोड लिखा है ये बेशक आप ना लिखें आपका कोड फिर भी काम करेगा, लेकिन ये प्रॉपर वे है। क्लास नॉड, ये मैंने नॉड के नाम से क्लास बना दी और इसमें जो एक्सेस मॉडिफायर्स हैं उनमें मैं पब्लिक यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसमें जितना भी डाटा होगा पब्लिकली अवेलेबल होगा वो। और यहाँ पे मैं कोई डाटा शाटा यूज़ कर लेता हूँ, इंट डाटा। एक मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किया जिसका, जिसकी टाइप इंटीजर है, और उसके बाद एक नॉड टाइम का टाइप का इसमें पॉइंटर आ जाएगा जो कि नेक्स्ट नॉड को पिन पॉइंट कर रहा होगा, क्योंकि मैंने नॉड्स को आपस में लिंक अप करना है तो ये मैंने उस पर्पस के लिए बनाया है। ये वीडियो लेसन ज़्यादा लंबा नहीं होगा और लिंक लिस्ट के जितने भी केसेस आते हैं अगर आप उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो सीरीज बना चुका हूँ लिंक लिस्ट से रिलेटेड, तो उसमें मैंने डिटेल में सारी की सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं। अगर आप ये देखने से पहले डायरेक्टली वो देख लेते हैं तो शायद आपको ये भी देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो बहुत सारे लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं सेपरेट कोई वीडियो लेसन बनाऊं स्टैक से रिलेटेड, उसके बाद क्यू से रिलेटेड, तो उसकी वजह से ये मुझे बनाना पड़ रहा है। If not define Q U E U E Q underscore H, अगर डिफाइन नहीं है तो उसको डिफाइन कर दो। और जो मेरी हेडर फाइल है नोड के नाम से उसको उसको भी मैं यहाँ पे इंक्लूड कर लेता हूँ।
उसको इंक्लूड कर लेने के बाद अब जो क्यू वाला पार्ट है मैं इसको इम्प्लीमेंट करता हूँ। सबसे पहले इसमें जो एक्सेस मॉडिफायर मैं यूज़ कर रहा हूँ वो प्राइवेट है। आ, कुछ प्रॉपर्टीज़ प्राइवेटली अवेलेबल होंगी और कुछ जो मेथड्स हैं वो पब्लिकली अवेलेबल होंगे। तो जो प्राइवेटली यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल है वो कौन कौन सी होंगी? नॉट टाइप का एक हेड के नाम से पॉइंटर होगा और एक लास्ट के नाम से या टेल के नाम से पॉइंटर होगा, व्हाटएवर। तो मैं यहाँ पे टेल, टेल के नाम से पॉइंटर एक, एक यूज़ कर लेता हूँ, क्योंकि जो मैंने लिंक लिस्ट वाली वीडियो बनाई हुई है उसमें मैंने टेल के नाम से पॉइंटर यूज़ किया। किसी भी तरह से आप कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने इसको यूज़ किया है। एक वेरिएबल है उसका नाम कुछ भी हो सकता है, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। ये कंस्ट्रक्टर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर का भी आपको आइडिया होगा। वॉइड, अब इसके दो बेसिक ऑपरेशंस हैं, एनक्यू और डीक्यू। एनक्यू का मतलब होता है क्यू में ऐड करना, डीक्यू का मतलब होता है क्यू से डिलीट करना, यानी कि क्यू से रिमूव करना। एनक्यू, जब मैं एनक्यू वाला फंक्शन कॉल करूंगा तो मैं उसको कोई डेटा पास करूंगा ताकि क्यू बनना शुरू हो जाए। डीक्यू के केस में मुझे कोई भी पैरामीटर पास करने की जरूरत नहीं है इस फंक्शन। और एक मैं डिस्प्ले के नाम से फंक्शन बना लेता हूँ जिसमें मैं रिजल्ट चेक कर सकूंगा कि इस टाइम पे क्यू की पोजीशन क्या है। ओके, तो अब इसको इंप्लीमेंट करना है। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए जो मेरी फाइल है क्यू, क्यू डॉट एच के नाम से, उसको मैं क्यू डॉट सी पी पी वाली फाइल के अंदर इंक्लूड करवा लेता हूँ। फॉन्ट का साइज बड़ा कर लेता हूँ, क्यू डॉट सी पी पी। और सबसे पहले आ, मैं कंस्ट्रक्टर को कॉल करूंगा। क्यू, ये क्लास का नाम है, ये कंस्ट्रक्टर का नाम है, और आप लोग जानते हैं कि क्लास और कंस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्टर का नाम सेम होता है। ओके, तो मेरे पास जो ऑलरेडी मैंने पॉइंटर्स बनाए हैं नोड की टाइप के, उनको मैं नल से इनिशियलाइज करवा देता हूँ। Head equals to tail equals to null. ये शॉर्ट हैंड है, मैंने एक से ज़्यादा वेरिएबल्स को एक ही लाइन में इनिशियलाइज करवा दिया। आप बेशक ऐसे करवा लें, बेशक आप अलग अलग करके करवा लें, अप टू यू। उसके बाद अब मैं डिस्ट्रक्टर लिख रहा हूँ। डिस्ट्रक्टर मैं इसलिए लिख रहा हूँ कि जैसे ही मेरे प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन कंप्लीट होती है, डिस्ट्रक्टर कॉल होता है, तो जो भी मैंने डायनामिक मेमोरी एलोकेट की होगी वो डी एलोकेट हो जाएगी। इस पर्पज़ के लिए मैं इसको बना रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ।
If head is not equal to null, अगर हेड नल के इक्वल नहीं है तो इसका मतलब है कि क्यू एग्जिस्ट करती है। मुझे डायनामिक मेमोरी एलोकेट करना होगी, तो ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, मुझे वो मेमोरी डी एलोकेट भी करना होगी। तो ये काम मैं डी, ये काम मैं डी कंस्ट्रक्टर के अंदर कर रहा हूँ, डिस्ट्रक्टर जिसको कहते हैं। ओके, तो मैं, मैंने अब नोड बाय नोड ट्रेवर्स करना है, तो ट्रेवर्स करने के लिए मैं एक नोड की टाइप का टेम्परेरी पॉइंटर बना लेता हूँ, टेम्प, और उसको इनिशियलाइज कर देता हूँ हेड के साथ। इसको हेड के साथ इनिशियलाइज करने का मतलब ये है कि इस टाइम पे हेड जिस नोड को पिन पॉइंट कर रहा है, टेम्प भी उसी नोड को पिन पॉइंट कर रहा है। इस लाइन का ये मतलब है। और उसके बाद मैं यहाँ पे वाइल का लूप लगाता हूँ और मैं लूप चलाता जाता हूँ उस वक्त तक जब तक हेड नल के इक्वल नहीं हो जाता। While head is not equals to null loop चलता जाएगा। ये जो काम मैंने बाहर किया इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। Temp equals to head. Head जिस भी नोड को पिन पॉइंट कर रहा था वो मैंने टेम्प को असाइन कर दिया। तो मैं स्टार्ट से चल रहा हूँ, यानी कि सबसे पहले पहली नोड डिलीट होगी, उसके बाद फिर दूसरी, फिर तीसरी एंड सो ऑन, इस सीक्वेंस आगे चलता जाएगा। और हेड को मैंने आगे शिफ्ट भी तो करना है, तो उसको शिफ्ट करने के लिए हेड की जो नेक्स्ट नोड का एड्रेस है वो मैं हेड को असाइन कर देता हूँ, यानी हेड अब नेक्स्ट नोड पे चला गया है। इसको मैं आपको विजुअलाइज करवा देता हूँ इस पार्ट को। लेट सपोज ये मेरे पास कुछ नोड्स आ रही थी, कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। ये जो लास्ट नोड है ये बेसिकली नल, नल को पिन पॉइंट कर रही थी, यानी इसके अंदर जो नेक्स्ट के नाम से पॉइंटर है वो नल को पिन पॉइंट कर रहा था। तो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऑलरेडी मेरा लिंक लिस्ट वाला वीडियो लेसन इससे पहले देख चुके हैं। ओके, जो हेड और टेल हैं ये दो पॉइंटर्स हैं। जो हेड है वो इस टाइम पे फर्स्ट नोड को पिन पॉइंट कर रहा है और जो टेल है वो लास्ट नोड को पिन पॉइंट कर रहा है।
तो मैंने काम क्या किया था, मैंने एक नोड टाइप का टेम्प के नाम से पॉइंटर बनाया था, और ये जो लाइन है लाइन नंबर टेन, ये जैसे ही एग्जीक्यूट होगी, अगर मैं यहाँ पे आके लिखता हूँ तो इसका रिजल्ट क्या होगा असल में? इसका रिजल्ट ये होगा कि टेम्प के नाम से एक वेरिएबल बना, पॉइंटर बना, और वो भी इस सेम नोड को पिन पॉइंट कर रहा है जिसको हेड कर रहा है। इस लाइन का मतलब ये है। और जो नेक्स्ट लाइन है, यानी कि इससे आगे वाली, मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूँ। इसको कॉपी कर लेने के बाद नीचे मैं थोड़ा सा रूम एडअप कर दूँ। इसको अगर मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब ये है कि head equals to head of next. Head का नेक्स्ट पॉइंटर जिस अगली नोड को पिन पॉइंट कर रहा था उसका एड्रेस मैंने हेड को साइन कर दिया। तो इससे इससे ये बात साबित हुई कि जो हेड है अब वो फर्स्ट नोड को पिन पॉइंट नहीं कर रहा, अब वो आगे चला गया, उसके पास अगली नोड का एड्रेस आ गया। तो अब मैं इजीली जो ये वाला पार्ट है, ये वाली नोड, इसको रिमूव कर सकता हूँ। ये इसकी बेसिकली लॉजिक है। डिलीट टेम्प, बस ये इतना सा काम था। अब लूप में हो क्या रहा है, फर्स्ट टाइम लूप चला, हेड जिस भी नोड को पिन पॉइंट कर रहा था वो टेम्प को असाइन हो गया उसका एड्रेस। हेड उससे अगली नोड पे चला गया और टेम्प टेम्प को जो भी एड्रेस असाइन हुआ था, वो जो मेमोरी ब्लॉक था उसको मैंने डिलीट कर दिया, वो यहाँ पे डिलीट हो गया। लूप दोबारा चला और ये प्रोसेस बार बार परफॉर्म होता रहा। कब, किस वक्त तक? जब तक हेड नल के इक्वल नहीं हो गया। ये लॉजिक है बेसिकली डिस्ट्रक्टर की। चलें, उसके बाद अब मैं एनक्यू की तरफ आता हूँ। वॉइड एनक्यू, जो एनक्यू वाला ऑपरेशन है इसमें जो फंक्शन है उसको मैंने एक आर्गुमेंट पास करना है डेटा डेटा के नाम से, और यहाँ पे ये फंक्शन जैसे ही कॉल होगा, इसका मतलब है कि मेरे पास डाटा आ रहा है, और डाटा आ जाने के केस में मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे नोड क्रिएट करूँगा, temp equals to new of node. यहाँ पे ये डायनामिक मेमोरी एलोकेट हो रही है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको डायनामिक मेमोरी का भी ऑलरेडी आइडिया होगा। टेम्प डाटा, अभी जो टेम्प डाटा है ये कौन सा वाला डाटा है, ये बेसिकली ये वाला डाटा है, इसकी बात हो रही है। और ये वाला जो डाटा है, ये कौन सा डाटा है? ये असल में ये वाला वेरिएबल है। उसके बाद टेम्प ऑफ नेक्स्ट है, उसको फिलहाल मैं नल के इक्वल कर देता हूँ। ये बेसिकली एक नोड क्रिएट हो गई। ये नोड क्रिएट हो जाने के बाद अब मैं नेक्स्ट काम कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कि क्या if queue does not exist, अगर क्यू एग्जिस्ट नहीं करती है तो उस उस केस में क्या होगा? उस केस में हेड नल के इक्वल होगा। If head is equal equal to null, तो क्या काम कर दो, हेड को और टेल को जो भी पहली नोड बनी है उसको पिन पॉइंट करवा दो। Head equals to temp, tail equals to temp. तो ये इसका फर्स्ट केस हो गया। अगर आप वेरी फर्स्ट नोड बना रहे हैं तो ये उसका केस है, यानी कि क्यू है, अगर क्यू में सबसे पहली नोड बनती है तो ये केस मैंने उसके लिए लिखा है। एल्स, जो एल्स वाला केस है उसमें मेरी एजम्पशन है कि ऑलरेडी क्यू बनी हुई है और जो नोड आ रही है वो उस क्यू के लास्ट में लगेगी। यानी कहने का मतलब ये है कि ये जो मैंने आपको क्यू वाली एग्जांपल दिखाई थी, ये जो पर्सन है, ये आपको पर्सन यहाँ पे नजर आ रहा है। लेट सपोज मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। अब जो भी यहाँ पे नया पर्सन आएगा वो पीछे आके लग जाएगा यहाँ पे, यानी कि टेल के साथ लग जाएगा। अब मैं ये काम करने वाला हूँ, Tail of next equals to temp. Tail का जो नेक्स्ट पॉइंटर है उसमें मैं इस नई वाली नोड का एड्रेस रखवा रहा हूँ, यानी कि ये जो नोड बनी है इसको मैं लिंक, इसको मैं क्यू के अंदर शामिल कर रहा हूँ। अब इसके बाद जो मैं काम कर रहा हूँ, टेल इक्वल्स टू टेम्प। अब मैं टेल को सबसे लास्ट में शिफ्ट करवा रहा हूँ। टेल है जाहिर है सबसे लास्ट में ही आएगी। ओके, तो ये बेसिकली लॉजिक थी। अगर मैं एन क्यू करना चाहता हूँ, एन क्यू का ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए ये ये लॉजिक लिखी जाएगी। और अगर मैं डी क्यू का ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहता हूँ तो उसके लिए क्या होगा? डी क्यू का जो ऑपरेशन है वो थोड़ा सा चेंज होगा।
इसको आप कह सकते हैं कि जब मैं इंसर्ट करूँगा वो इंसर्ट एट टेल करूँगा, जब मैं रिमूव करूँगा मैं रिमूव एट हेड करूँगा, मतलब हेड वाली साइड से रिमूव करूँगा, और जो मैं इंसर्ट करूँगा टेल वाली साइड से इंसर्ट करूँगा। ओके, तो यहाँ पे जब मैं डीक्यू वाला पार्ट परफॉर्म करूँगा तो मैं यहाँ पे एक चेक लगा देता हूँ, इस इफ की स्टेटमेंट में चेक कर लेता हूँ, अगर हेड नल के इक्वल नहीं है तो ही डीक्यू वाला ऑपरेशन परफॉर्म होगा। इसका मतलब, इससे, इससे ये बात साबित होती है कि अगर लिंक लिस्ट या क्यू एग्जिस्ट कर रही है तो उसी केस में ही ये डीक्यू वाला ऑपरेशन परफॉर्म होगा। तो मैं यहाँ पे एक नोड क्रिएट कर लेता हूँ, टेम्प इक्वल्स टू हेड, और हेड को जस्ट मैं आगे शिफ्ट कर देता हूँ, जो लॉजिक मैंने अभी ऊपर यूज की थी डिस्ट्रक्टर में। Head equals to head of next, delete temp. तो यहाँ पे जो फर्स्ट नोड थी वो डिलीट हो गई, और जिसका एल्स वाला पार्ट है, अगर लिंक लिस्ट एग्जिस्ट नहीं करती है या क्यू एग्जिस्ट नहीं करती है तो उस केस में ये मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा, नो क्यू एग्जिस्ट, ये एक लंबा सा मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा। अभी तक जो टेक केयर की है मैंने एक एन क्यू की टेक केयर की है और उसके बाद मैंने डी क्यू की टेक केयर की है। अब सबसे लास्ट केस है वो डिस्प्ले करवाने का केस है, void queue display if time save करने के लिए मैं यही कोड कॉपी कर लेता हूँ। Sorry, can't display queue, no queue exist. और जो इफ वाला पार्ट है इसमें अगर क्यू एग्जिस्ट करती है तो फिर मैं यहाँ पे वाइल का लूप लगाऊँगा, क्योंकि मुझे इस दफ़ा ट्रेवर्स करना पड़ेगा, पूरी की पूरी क्यू में मुझे ट्रेवर्स करना पड़ेगा और सबको प्रिंट करवाना पड़ेगा। If temp is not equals to null, traverse करवाने के केस में मैंने नोड टाइप का एक पॉइंटर बना लिया टेम्प के नाम से। वो क्या करेगा, सबसे पहले सबसे पहले वाली नोड डिस्प्ले होगी, उसका जो भी डाटा है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डाटा, और जो भी डाटा है टेम्प डाटा, डाटा डिस्प्ले हो गया और ये लाइन यहाँ पे एंड हो गई। और लाइन एंड हो जाने के बाद मैंने टेम्प को आगे भी तो लेके जाना है, मतलब नोड बाय नोड आगे लेके जाना है।
तो temp equals to temp of next. ये जो मैं आगे ले जाने की बात कर रहा हूँ वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इससे मतलब क्या है मेरा। सबसे पहले आ, सबसे पहले ये वाली नोड प्रिंट हुई, टेम्प इसको पिन पॉइंट कर रहा था। उसके बाद जब ये ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हुई तो टेम्प आगे चला गया इस जगह पे। अब इसको पिन पॉइंट नहीं कर रहा था। इसको मैं आपको किसी और तरह से दिखाता हूँ। सबसे पहले वो इसको पिन पॉइंट कर रहा था जो कि सबसे पहली नोड है, और उसके बाद वो इसको पिन पॉइंट करने लग गया, इसको प्रिंट किया, फिर इस डाटा को प्रिंट किया, फिर इस डाटा को प्रिंट किया, फिर इसको प्रिंट किया और इसको प्रिंट किया, इसको प्रिंट किया, इसको प्रिंट किया, और उसके बाद यहाँ पे टेम्प में नल आ गया। तो टेम्प में जैसे ही नल आ गया, लूप यहाँ पे टर्मिनेट कर गया। ये काम मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ इस पार्ट में। चलिए अब इसको ट्राई करते हैं। अब जो मेन वाली फाइल है मैं उसमें आता हूँ और यहाँ पे आके जो मेरी क्यू वाली फाइल है उसको इंक्लूड करवा लेता हूँ। इंक्लूड क्यू डॉट एच। हमारी जितनी भी यूजर डिफाइंड हेडर फाइल्स होती हैं उनको डबल कोट्स में लिखते हैं, उनको ऐसे नहीं लिखते। ओके, यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ क्यू की टाइप का। क्यू के नाम से मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया और सबसे पहले मैं यहाँ पे डिस्प्ले का फंक्शन कॉल करता हूँ, Q dot display, just to make sure कि काम बिल्कुल प्रॉपर हो रहा है। कोड को कंपाइल करता हूँ। कोई एरर नहीं आया, लेकिन हाँ ये नीचे कुछ एरर्स आ रहे हैं। Include nested too deeply. Error है, queue does not name a type, line number three. और ये कौन सी फाइल है? ये क्यू वाली फाइल है।
Enqueue. Head was not declared in the scope. Okay, तो ये एरर्स हैं असल में, मैं इनको चेक कर लेता हूँ। Head was not declared in the scope. ये बेसिकली हेड है जिसको मैंने क्यू के अंदर डिक्लेयर किया हुआ, और क्यू को मैंने बेसिकली मैंने यहाँ पे डॉट एच लिखना था, मैंने हेडर फाइल को इंक्लूड करवाना था। चलें अब इसको ट्राई करते हैं। कंपाइल, और ये फिर से एक एरर आ गया, Null was not declared in the scope. ये इसको नल पे एरर नहीं देना चाहिए, लेकिन चलें इंडिविजुअली इनको इनिशियलाइज करवा लेता हूँ नल से। Head null was not declared in this scope. Okay, तो उसके बाद जो एरर आ रहा है अब वो इस जगह पे आ रहा है। ओके, क्योंकि जो मैं नेम स्पेस यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे मैं कोई भी नेम स्पेस यूज़ नहीं कर रहा और मैं सी आउट को यूज़ कर रहा हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे नेम स्पेस भी यूज़ कर लेता हूँ, using name space S T D. अब ठीक हो गया। ये देखें, तो मैंने सबसे पहले जो डिस्प्ले वाला फंक्शन है उसको कॉल किया तो मैसेज डिस्प्ले हो गया, sorry can't display queue, no queue exist. चलें, जो क्यू है अब इसमें मैं कुछ डाटा एंटर करता हूँ। यहाँ पे मैं कुछ डाटा एंटर करता हूँ, dot N Q. Let suppose मैंने यहाँ पे वन लिख दिया, इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ, और ये कहाँ आ गया। ओके, तो मैं इस लाइन को पेस्ट, क्या इशू आ रहा है ये, इस लाइन को कॉपी करके मैं पेस्ट कर देता हूँ फ्यू मोर टाइम्स। टू और यहाँ पे थ्री आ गया और यहाँ पे फोर आ गया। तो मैं एक सीक्वेंस में नंबर्स लिख रहा हूँ, ये सीक्वेंस कुछ भी हो सकता है, सीक्वेंस मैटर नहीं करता। अब अगर मैं इसको डिस्प्ले करवाता हूँ तो देखते हैं क्या ये प्रॉपर वैल्यूज डिस्प्ले हो रही हैं। क्यू में सबसे पहले वन आना चाहिए, फिर टू, थ्री, फिर फोर। ये देखें डेटा वन टू थ्री फोर, ये हमारे पास वैल्यूज आ गई हैं। अब लेट सपोज यहाँ पे मैं अगर डी क्यू वाला ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ, मुझे बल्कि चाहिए इसका टेक्स्ट साइज थोड़ा सा बढ़ा लूँ मैं, प्रॉपर्टीज लेआउट, चले मुझे उम्मीद है कि अब, अब आपको ठीक से नजर आ रहा होगा। देखिए वन प्रिंट हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया। जो क्यू है उसने इसको प्रिंट करवा दिया। अब मैं इसको प्रिंट करवाता हूँ डी क्यू के बाद, क्यू डॉट डी क्यू। अब इसको फिर से प्रिंट करवाता हूँ और यहाँ पे मैं एक मैसेज डिस्प्ले करवा देता हूँ आफ्टर डी क्यू, इसको फिर से डिस्प्ले करवा देता हूँ। और ये जो कंसोल विंडो है इसको बंद करता हूँ। बंद कर देने के बाद मैं फिर से कोड कंपाइल करता हूँ और ये देखें सबसे ऊपर वन टू थ्री फोर, उसके बाद जब मैंने डी क्यू का ऑपरेशन परफॉर्म किया, परफॉर्म कर लेने के बाद जो नंबर वन पे नॉट थी वो रिमूव हो गई, टू रह गई है, थ्री रह गई है और फोर रह गई है। फोर रह जाने के बाद अगर मैं यहाँ पे फिर से एन क्यू का फंक्शन कॉल करता हूँ और इस दफ़ा मैं कोई डिफरेंट वैल्यू दे देता हूँ सिक्सटी सिक्स, और मैं फिर से डिस्प्ले वाला फंक्शन कॉल कर लेता हूँ। डिस्प्ले वाला मैंने फंक्शन कॉल किया तो डिस्प्ले से पहले मैं यहाँ पे फिर से कोई मैसेज प्रिंट कर देता हूँ आफ्टर एन क्यू। मैं लाइन को इससे पहले भी एंड कर देता हूँ, सेव, और सेव कर लेने के बाद इसको मैं फिर से कंपाइल करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे अब आप देख सकते हैं सबसे पहले जो मेरे पास डाटा प्रिंट हुआ था वन टू थ्री फोर हुआ था। जब मैंने डी क्यू किया, डी क्यू कर देने के बाद जो सबसे पहले वाली नोड थी वो रिमूव हो गई, जो, जो कि सबसे आगे थी। उसके बाद टू थ्री फोर प्रिंट हुआ। टू थ्री फोर प्रिंट हो जाने के बाद मैंने एन क्यू का ऑपरेशन परफॉर्म किया, यानी कि मैंने एक और नोड इसमें ऐड की, तो क्यू के अंदर सिक्सटी सिक्स आ गया। सिक्सटी सिक्स कहाँ पे आया? क्यू के लास्ट में।
तो ये बेसिकली जो क्यू है वो इस तरह से काम करती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो लेसन आपके लिए काफ़ी सिंपल सिंपल रहा होगा और आप इसमें चीज़ें काफ़ी अंडरस्टैंड कर चुके होंगे। लेकिन अगर स्टिल इसमें आपको कोई कंफ्यूजन आती है तो ग्रुप आपके पास अवेलेबल है, आप ग्रुप में मैसेज पोस्ट कर सकते हैं। और जो मेरी वीडियो चैनल्स हैं, जो मैं वीडियो लेसन्स बनाता हूँ, मैं डेली मोशन पे भी अपलोड करता हूँ, उसके साथ साथ मैं यूट्यूब पे भी अपलोड करता हूँ। और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपके पास मेरे ग्रुप्स, मेरे जो वीडियो चैनल्स हैं उनके लिंक्स अवेलेबल होंगे। Alright then, take care, bye bye.